आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि स्वतंत्रता का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले स्वतंत्रता का अर्थ समझते हैं। स्वतंत्रता का अर्थ होता है आज़ादी या किसी दूसरे के शासन या नियंत्रण में न होना या गुलाम न होना या पराधीन न होना। तो स्वतंत्रता का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होगा परतंत्रता। तो स्वतंत्रता का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होगा परतंत्रता। और परतंत्रता का अर्थ होता है पराधीनता, गुलामी, किसी दूसरे के शासन या नियंत्रण में होना या गुलाम होना या पराधीन होना, यानी कि परतंत्रता को आप पराधीनता भी कह सकते हैं। तो स्वतंत्रता का विलोम शब्द परतंत्रता या पराधीनता दोनों हो सकते हैं। तो आइए अब हम स्वतंत्रता और परतंत्रता या पराधीनता को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप कह सकते हैं कि स्वतंत्रता क्या होती है, यह परतंत्रता में जीने वाला कभी नहीं जान पाता। या फिर आप कह सकते हैं कि उसने अपने देश को स्वतंत्रता या पराधीनता की बेड़ियों से आज़ाद कराकर स्वतंत्रता दिलाने की शपथ ली।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।